हेलो बच्चों, मैं हूं Dr. Zaki Jamal और आज की इस क्लास के अंदर हम डिस्कस करेंगे neet 2024 का बॉटनी का पेपर। पेपर पूरा एनसीईआरटी बेस्ड था, एक दो क्वेश्चन को छोड़कर ज़्यादातर क्वेश्चन इन्होंने बिल्कुल एनसीईआरटी से ही रखे थे और ऑप्शंस भी इतने आसान थे कि अगर match the column type question है तो अगर आप उसमें से चार में से कोई एक भी सिलेक्ट कर लेते हैं तो भी आपका पेपर आसानी से हो जाता है। ये जो वीडियो बनाई गई पेपर बहुत आसान है, ख़ासतौर से मैंने इलेवेंथ अपीयरिंग और ट्वेल्थ अपीयरिंग स्टूडेंट्स के लिए बनाई, जो कि नेक्स्ट ईयर नीट एग्ज़ाम देंगे, और उन बच्चों के लिए जिनके किसी भी वजह से पेपर थोड़ा सा ख़राब हो गया। बॉटनी के हो या जूलॉजी हो, ज़्यादातर बच्चों ने पूरा ही पेपर अटैम्प्ट कर दिया है, एक आध क्वेश्चन छोड़ा है, वो भी थोड़ा सेफ साइड में कि उन्होंने थोड़ा कन्फ्यूजन था। तो एक बार देख लेते हैं किस तरीके का पेपर आया था। बहुत सारे क्वेश्चंस तो एज it is अभी पिछले साल या उससे पिछले साल के उन्होंने रिपीट किए हैं। तो एक बार आप पैटर्न थोड़ा सा देख लें कि किस तरीके से पेपर को याद करना है, क्योंकि वैसे तो कहा जाता है कि पेपर बिल्कुल एनसीईआरटी बेस्ड है, लेकिन सारे ही बच्चे सारा पेपर क्यों नहीं कर पा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हमारे याद करने का जो तरीका है, चीज़ों को रिकॉल करने का तरीका है, वो थोड़ा सा ठीक नहीं है। इस वजह से शायद हमारे कुछ मार्क्स कम हो जा रहे हैं। एक बार देखते हैं इस बार का पेपर। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन आता है, lecithin a small molecular weight organic compound found in living tissue, it is an example of. पहले भी कई बार ये सवाल आ चुका है। बायोमोलिक्यूल चैप्टर में जब आपने टॉपिक लिपिड पढ़ा होगा, वहाँ पर आपने ये बात सुना होगा, लिपिड्स को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, सिंपल लिपिड है, कंपाउंड लिपिड है, डिराइव्ड लिपिड है। कंपाउंड लिपिड्स के अंदर आप फॉस्फोलिपिड, ग्लाइकोलिपिड, क्रोमोलिपिड, कई सारे नाम आप सुनते हैं। तो वहाँ पर जब आपको फॉस्फोलिपिड बताया जाता है तो वहाँ पर लेसिथिन, सिफेलिन दो नाम बताए जाते हैं। क्वेश्चन लेसिथिन का है तो ऑफकोर्स आपको आंसर लगाना होगा फॉस्फोलिपिड। फॉस्फोलिपिड फॉस्फोलिपिड का एक क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि the lecithin, the phospholipid present in the cell membrane is, तब भी आपको आंसर लेसिथिन ही लगाना होता है, ठीक है। Next, how many molecules of ATP and NADPH are required for every molecule of CO2 fixed in the Calvin cycle? अभी लास्ट ईयर एग्जाम में 2023 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था, एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल को बनाने के लिए कितने एटीपी और एनएडीपीएच की जरूरत पड़ती है। वैसे ही सेम क्वेश्चन अब की बार रिपीट किया पर CO2 molecule. आप पढ़ चुके हैं इलेवंथ क्लास में कि एक CO2 को फिक्स करने के लिए तीन एटीपी और दो NADPH2। इसी तरह सिक्स CO2 को फिक्स करने के लिए या एक ग्लूकोज के लिए आप छः से मल्टीप्लाई कर देंगे, अट्ठारह एटीपी और बारह NADPH2। फिलहाल क्वेश्चन एक CO2 का है तो आंसर हो जाएगा three molecules of ATP and two molecules of NADPH, ठीक है। Next, Hind second always cuts DNA molecule at a particular point called recognition sequence and it consists of. बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन से ही इन्होंने सवाल उठा लिया है। जो पहला रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस डिस्कवर हुआ था वो इसमें द्वारा हिंद सेकंड ही था, और इस पर ये कि आप रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस के बारे में जानते हैं, वैसे एनसीईआरटी में इको आर वन के बारे में ज़्यादा बताया गया है, है ना। हर एक रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस सिक्स न्यूक्लियोटाइड्स एक पेयर को स्टडी करता है और वहाँ पर स्पेसिफिक साइट पर जाके कट लगा देता है। तो उस हिसाब से अगर आपसे पूछा जाता है कि Hind second always cut DNA molecule at a particular point called recognition sequence and it consist of, of course आप आंसर लगा कर आएंगे सिक्स बेस पेयर, है ना। जितने भी रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है सब पैलिंड्रोमिक डीएनए को ही देखते हैं और वहाँ पर जाके कट लगा देते हैं ना। इसका G T Y R A C है, वैसे ही पूछा नहीं जाता है, है ना। ई को आर वन का ज़्यादा सवाल चलता है। खैर एक और आसान सा सवाल इन्होंने प्लांट एनाटॉमी से दिया है, फिगर दिया है इन्होंने स्टोमेटा का, और आपसे पूछा है कि which one of the following has thin outer walls and highly thickened inner walls. Outer wall thin होती है और इनर वॉल थिकेंड होती है, ये हमने पढ़ा है कि स्टोमेटा के गार्ड सेल्स में होता है ना। तो इन्होंने पूछा है कि इनमें से किसमें, सी डी बी ए, सब जानते हैं आप। वैसे यहाँ पर ये एपिडर्मल सेल्स हो गए, ये सब्सिडियरी सेल्स हो गए बी, और ये सी हो गया गार्ड सेल्स, है ना। तो इसी की बात ये कर रहे हैं यहाँ पर, तो आंसर में हमारे हो जाएगा ये सी, है ना, इसकी बात हो रही। फिलहाल जैसे डी है ये स्टोमेटल अपर्चर है, है ना, आसान सा सवाल है। Next, the cofactor of the enzyme carboxypeptidases. ये क्वेश्चन थोड़ा आपने उधर डाइजेशन में अगर इलेवेंथ में पढ़ा हो तो वहाँ सुना होगा, ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन, कार्बोक्सी पेप्टाइडेज, ये सारे के सारे पेनक्रियाज के एंजाइम्स हैं, और इसके लिए जो कोफैक्टर चाहिए होता है वो जिंक है। तो यहाँ पर आपको आंसर याद करना होगा जिंक, ठीक है। The capacity to generate a whole plant from any cell of the plant is called, ये टोटिपोटेंसी है, नाइन टेंथ क्लास से आप सुन रहे हैं, ऐसा कोई खास सवाल ही नहीं है, ठीक। मैच the column है, लिस्ट दे रखी है आपको फंगस की, राइजोपस, उस्टिलैगो, पक्सीनिया, एगेरिकस। मेरे ख्याल से बहुत आसान सा है, आप पहले से पढ़ चुके हैं इलेवेंथ क्लास में। राइजोपस की अगर हम बात करेंगे तो आपने आंसर लगा देना है ब्रेड मोल्ड, है ना। वैसे मेरे ख्याल से शायद एक से ही हो जाएगा ये, एक से ही हो जाएगा ये, एक आ रहा है वन, यानी कि ऑप्शन रहेगा आपका ये टू। बाकी भी देख लेते हैं। उस्टिलैगो की अगर हम बात करेंगे तो ये जाएगा किसमें, स्मट फंजाई, और पक्सीनिया रस्ट फंगस, और एगेरिकस एक मशरूम है, ठीक है। नेक्स्ट, दो स्टेटमेंट दे रखी हैं आपको। BT toxins are insect group specific and coded by a gene cry one A C, एक स्टेटमेंट दी है बायोटेक से। दूसरी स्टेटमेंट है BT toxin exist as inactive protoxin in Bacillus thuringiensis, however after ingestion by the insect the inactive protoxin gets convert into active form. अभी तक तो बात सही चल रही है। Due to the acidic pH. यहाँ पर थोड़ी सी गड़बड़ी इन्होंने कर दी कि एल्कलाइन पीएच लिखा हुआ है एनसीईआरटी में और इन्होंने यहाँ लिख दिया है एसिडिक पीएच, है ना। बस ये लाइन एक गड़बड़ है of the insect gut. In the light of the above statement choose the correct statement from the following options given below. तो पहली स्टेटमेंट तो ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट अगर एल्कलाइन लिखा होता तो ये भी ठीक होता, तो हम बोलते हैं फर्स्ट स्टेटमेंट ठीक है, सेकंड स्टेटमेंट गलत है। तो first statement is true and second statement is false, answer हो जाएगा इसका थर्ड, ठीक। नेक्स्ट, Which of the following is an example of actinomorphic flower. आपने तीन तरीके के फ्लावर पढ़े हैं, एक्टिनोमॉर्फिक, जाइगोमॉर्फिक। वैसे एनसीईआरटी में लिखा हुआ ऑन the basis symmetry दो ही तरीके के होते हैं, एक्टिनोमॉर्फिक, जाइगोमॉर्फिक। एसिमेट्रिक में क्या उन्होंने अलग से बताया। एक्टिनोमॉर्फिक में आप मस्टर्ड, धतूरा, चिली तीन एग्जाम्पल याद करते हैं। जाइगोमॉर्फिक में पी, पी गुलमोहर, बीन, कैशिया। सवाल फिलहाल एक्टिनोमॉर्फिक का है तो मस्टर्ड, धतूरा, चिली, उस हिसाब से यहाँ पर आपको धतूरा आंसर दे रखा है, ठीक है। Next, the lactose present in the growth medium of bacteria is transported to the cell by the action of. इस क्वेश्चन के अंदर इन्होंने थोड़ा सा एक मिनट, हाँ, इस क्वेश्चन के अंदर इन्होंने बायोटेक से क्वेश्चन उठाए और पूछा है कि जो लैक ऑपरॉन टॉपिक के अंदर आपने सुना होगा कि जब वो लैक्टोज बैक्टीरिया के अंदर जाता है तो कौन से एंजाइम की वजह से जाता है, तो एंजाइम की परमिबिलिटी कौन बनाता है, परमिएज, है ना। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा परमिएज। बीटा गैलेक्टोसाइडेज क्या करेगा, ये उसको तोड़ेगा फिर लैक्टोज को ग्लूकोज गैलेक्टोज में, है ना। और ये ट्रांस एसिटाइलेज क्या करता है, अगर बहुत ज़्यादा लैक्टोज इकट्ठा हो जाता है कि वो खुद बैक्टीरिया के नुकसानदेह हो जाता है तो फालतू लैक्टोज को बाहर निकालने का काम होता है ट्रांस एसिटाइलेज, ठीक है। Next, the type of conservation in which the threatened species are taken out from their natural habitat, biodiversity सवाल है, and placed in special setting where they can be protected and given special care is called. अगर जानवरों को बचाने के लिए हम कोई भी पहल करते हैं वो बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन कहलाता है। उनको उनके घर में ही अगर महफूज किया जाए, उनके जंगल में, तो ये इन सितु कंजर्वेशन होता है। और उनको वहाँ से निकाल कर किसी मैनमेड इन्वायरमेंट में रखते हैं तो एक्स सितु कंजर्वेशन कहलाता है। क्वेश्चन के अंदर बात कर रहा है कि taken out from their natural habitat, तो ये सवाल जाएगा एक्स सितु पर। एक्स सितु का यहाँ ऑप्शन नहीं दे रखा है, तो इसलिए हम ऑप्शन के हिसाब से यहाँ बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन इसका जनरल आंसर लगा दें, ठीक है। Next, identify the set of correct statement. आपको चार पांच स्टेटमेंट दे रखी है। The flowers of the Vallisneria, आपने वेलिस्नेरिया को उधर पढ़ा है हाइड्रोफिली के अंदर, are colourful and produce nectar. ये बात थोड़ी सी गड़बड़ होगी। Wind and water pollinated flowers are not very colourful and do not produce nectar, है ना। तो ये पहली स्टेटमेंट हमारी यहाँ पर हो जाती है गड़बड़। The flowers of water lily are not pollinated by water, सही है, आपने वाटर हाइसिंथ वाटर लिली के लिए पढ़ा है कि हालांकि ये वाटर वाले प्लांट है लेकिन इनके अंदर जो पॉलिनेशन होता है वो इंसेक्ट या विंड के जरिए होता है। In most of the water pollinated species the pollen grains are protected from wetting, हाँ ये बात भी ठीक है, एनसीईआरटी की लाइन है। Pollen grains of the some hydrophytes are long and ribbon like, ये बात भी बिल्कुल ठीक है। In some hydrophyte the pollen grains are carried passively inside water, ये भी बात ठीक है। तो इसका मतलब पहली स्टेटमेंट गड़बड़ है, तो बी सी डी ई ठीक है, तो ऑप्शन यहाँ पर जाएगा बी सी डी ई, थोड़ा सा यहाँ से option B C D E, यानी उस हिसाब से आंसर जाएगा इसका डी, ठीक है। Next, मैच the column का सवाल है, क्लॉस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम माइक्रोब चैप्टर से, Saccharomyces cerevisiae, Trichoderma polysporum, Streptococcus species, मेरे ख्याल से सभी आप जानते हैं। क्लॉस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम को हम इस्तेमाल करते हैं ब्यूटारिक एसिड बनाने के लिए, एक मिनट, है ना। और सैक्रोमाइसिस सेरेविसी तो आप जानते हैं इथेनॉल, और ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम साइक्लोस्पोरिन ए, और स्ट्रेप्टोकोकस से स्ट्रेप्टोकाइनेज, ठीक है। तो फर्स्ट का जा रहा है थर्ड, फर्स्ट का थर्ड, ठीक है, बी का वन, अच्छा बस सी और डी का मसला है। सी क्या है, ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम साइक्लोस्पोरिन है, तो सी का जाएगा फोर, यानी कि आंसर जाएगा इसका थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट इक्वेशन दी है उधर ऑर्गेनिज्म पॉपुलेशन चैप्टर है, the equation of the World per logistic growth is D N by D T to R N K minus N upon K, है ना, आपने पढ़ा होगा इक्वेशन, लॉजिस्टिक ग्रोथ का इक्वेशन है। यहाँ पूछा गया है सर के क्या है, के कैरिंग कैपेसिटी है यहाँ पर, है ना, के क्या होगा यहाँ पर, आप आंसर लगाएंगे कैरिंग कैपेसिटी, ठीक है। Next, auxin is used by gardeners to prepare weed free lawns but no damage is caused to the grass as auxin. वहाँ पर आपने पढ़ा है ऑक्सिन में टू फोर डी को यूज़ किया था एज ए वीडिसाइड या herbicide. It kills the dicot weeds and promote the growth of mature monocot plant, इस तरीके से लाइन है वहाँ पर। तो पूछ लेते हैं but do not damage, do not damage is caused due to, uh, to grass as auxin promotes apical dominance, promotes abscission maturely only, does not affect the mature monocotyledonous plant, can help in cell division and grasses to produce growth, ठीक है। तो थर्ड आंसर इसके अंदर सही हो जाएगा, है ना, बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन से सवाल है। Next question, identify the part of seed from the given figure which is destined to form the root when seed germinate. तो यहाँ इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि रूट कौन से पार्ट से बनेगा। आपने ये मॉर्फोलॉजी जब पढ़ा होगा तो वहाँ पर ये डायग्राम लास्ट में आपने देखा होगा, है ना। मोनोकॉट सीड का डायग्राम दिखा रखा है, ऊपर यहाँ पर इन्होंने ये दिखा रखा है इसका एंडोस्पर्म, ये दिखा रखा है इन्होंने इसका कॉटिलिडन, है ना, सिंगल कॉटिलिडन होता है, स्क्यूटेलम बोला जाता है। और आप जानते हैं मोनोकॉट सीड में ऊपर की तरफ एक कवरिंग होती है, कहलाता है कॉलियोप्टाइल, फिल्म्यूल के ऊपर, है ना, नीचे ये रेडिकल होगा और इसके ऊपर ये कॉलियोराइजा। तो वो पार्ट जो कि आगे जाके रूट बनेगा वो रहेगा इसका ये रेडिकल वाला पार्ट, यानी आंसर जाएगा इसका सी। आसान है एनसीईआरटी लाइन से। हाँ, स्टेटमेंट का क्वेश्चन है, आपको statement parenchyma is living but collenchyma is dead tissue. Collenchyma भी लिविंग है, स्क्लेरेन्काइमा डेड टिश्यू होता है। तो उस हिसाब से क्योंकि यहाँ ये थोड़ी सी गड़बड़ लाइन हो गई तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा गलत। जिम्नोस्पर्म लैक जाइलम वेसल्स, हाँ vessels are the characteristic of angiosperm, anatomy आपने सुना होगा, but presence of xylem vessels the characteristic of angiosperm. अच्छा ये पूरी ही लाइन इन्होंने दे दी, ठीक है, तो इसका मतलब सेकंड स्टेटमेंट ठीक है और पहली स्टेटमेंट गड़बड़ है, तो first statement is false and second statement is true, answer हो जाएगा इसका फोर्थ, ठीक।
अब की बार भी आपको करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। ये क्वेश्चन मेरे ख्याल से तकरीबन लगातार ही हर साल आ रहा है। These are regarded the major causes of biodiversity loss. Biodiversity loss में आपने पढ़ा है कि वहाँ पर चार मेजर कॉजेज हैं, उनको ईविल क्वार्टेट भी कहा जाता है। Habitat loss and fragmentation, alien species invasion, over exploitation और इसके अलावा को एक्सटिंक्शन। चार लफ्ज़ आपने वहाँ पर सुने, तो यहाँ पर देख लेते हैं उनमें से कौन कौन से ऑप्शन दे रखे हैं आपको। हैबिटेट लॉस एंड फ्रेगमेंटेशन ये तो सबसे बड़ा कॉज है, ये दे रखा है आपको। ओवर एक्सप्लॉयटेशन भी दे रखा है और आपको को एक्सटिंक्शन भी दे रखा है। एलियन स्पीशी इन्वेजन नहीं दे रखा है बस, है ना। तो बाकी ये दो फालतू है। मेजर कॉज बायोडाइवर्सिटी लॉस पूछा है तो ए बी और डी चला जाएगा इसमें, है ना, ए बी एंड डी, तो उस हिसाब से आंसर हो जाएगा इसका फोर। ठीक है, next, which one of the following is not a criteria for classification of fungi. तो फंजाई का क्लासिफिकेशन तीन बेसिस पर होता है, on the basis of morphology of the mycelium, mode of spore formation and the fruiting body. ये जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है ये इन्होंने थोड़ा एक्स्ट्रा लिख दिया, तो यही लाइन गड़बड़ हो जाएगी। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है नॉट वाला सवाल, तो आप लिख देंगे कि ये मोड ऑफ न्यूट्रिशन वहाँ पर क्राइटेरिया नहीं होता है ना। वैसे भी फंजाई का न्यूट्रिशन तो सभी का वही है, सेप्रोफिटिक होते हैं ये सब के सब, है ना, सड़ा गला खाते हैं, नुकसान पहुँचाते भी हैं, पैरासिटिक भी होते हैं, है ना। अच्छा, next 120, list of endangered species were release हुआ। बायोडाइवर्सिटी आपने अगर रीडिंग लगाई होगी तो पहले पेज पर आपको मिल जाता है, international union for conservation of nature and natural resource, यानी आंसर जाएगा इसका फोर। एंडेंजर्ड स्पीशीज़ का रिकॉर्ड इन्हीं में रखा जाता है। Next ji, identify the type of flower based on the position of calyx, corolla and androecium with respect to the ovary from the given figure. अच्छा, ये जो क्वेश्चन है इसमें ये डायग्राम आपने देखा होगा मॉर्फोलॉजी के अंदर, आपको जब इन्होंने types of flower on the basis position of ovary पढ़ाया है तो पहला उसमें हाइपोगाइनस है, फिर पेरीगाइनस है और फिर एपीगाइनस। अगर ओवरी सुपीरियर होती है तो हाइपोगाइनस, ओवरी हाफ इंफीरियर तो पेरीगाइनस, और ओवरी अगर इंफीरियर होती है तो एपीगाइनस। ये दो डायग्राम दे रखे हैं पेरीगाइनस के अंदर, है ना, वही दोनों डायग्राम कॉपी पेस्ट कर दिए, तो उस हिसाब से इसका आंसर हो जाएगा फोर के, ये दोनों ही डायग्राम पेरीगाइनस के। ठीक, इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। What is the fate of piece of DNA carrying only gene of interest which is transferred into an alien organism? ये एक क्वेश्चन इन्होंने नया बनाया है आपकी बार, जो पहले कभी नीट में नहीं आया। इन्होंने पूछा है कि आ, क्या फेट होगा अगर पीस ऑफ डीएनए जिसमें कि केवल जीन ऑफ इंटरेस्ट है, मतलब जिससे कि आपको डिजायरेबल प्रोटीन चाहिए, उसे ट्रांसफर किया जाता है किसी एलियन ऑर्गेनिज्म के अंदर। The piece of DNA would be able to multiply itself independently in the progeny cells of the organ. अब क्योंकि इन्होंने आपकी बार डायरेक्ट जीन डाला है बिना किसी प्लाज्मिड के, तो ये पहली स्टेटमेंट तो सही हो ही नहीं सकती है ना।
The piece of DNA would be able to multiply itself, multiply नहीं करेगा इटसेल्फ क्योंकि आपने यहाँ पर सिर्फ जीन ऑफ इंटरेस्ट है उसके पास, है ना। It may get integrated into the host genome of the recipient. It may multiply and be inherited along with the host DNA. The alien piece of DNA is not an integral part of the chromosome. It shows ability to replicate. DNA replication भी तभी होगा जबकि वहाँ पर उसके साथ कोई वेक्टर जाए, जैसे कि प्लाज्मिड वगैरह, तो ये लाइन भी गड़बड़ है, है ना। तो उस हिसाब से देखा जाए अगर ऑप्शन, तो यहाँ पर या तो बी सी डी ये तीन सही है। आपको ऑप्शन में लेना दो लफ्ज़, तो आप उस हिसाब से इसका थर्ड वाला आंसर लगा देंगे कि it may get integrate, हो सकता है कि वो जाके उसके जीनोम के साथ जुड़ जाए रेसिपिएंट के और मल्टीप्लाई करने लगे, मतलब इन्होंने चांस लगाया, कंफर्मेशन के साथ ये वाली बात नहीं कही है ना। तो बी सी वाली लाइन यहाँ पर सही हो सकती है। Which of the following can be explained on the basis Mendel law of dominance. Mendel law of dominance जब आप पढ़ते हैं तो वहाँ पर तीन लाइन बताई गई हैं कि characters are controlled by discrete unit called factors, factors occur in pair, और in a dissimilar pair of factor एक जीन अपना इफेक्ट प्रोड्यूस करता है एलील, और दूसरा एलील अपना इफेक्ट प्रोड्यूस नहीं कर पाता है ना। तो यहाँ पर लिखा out of one pair of factor one is dominant other is recessive, ये बात तो ठीक है। Allele do not show any expression and both the character appear as such in the F two generation, लेकिन एलील तो एक्सप्रेस होते हैं, तो ये वाली लाइन इनकी गड़बड़ हो गई। फैक्टर्स अगर इन पेयर, ये तो एनसीईआरटी की लाइन हो गई लॉ की। The discrete unit controlling a particular character is called factor, ये वाली बात भी ठीक हो गई। The expression of only one of the parental character is found in a monohybrid cross, ये लाइन भी ठीक है, लेकिन इसमें देखा जाए थोड़ी सी अधूरी है। The expression of only one of the parental character is found, one of the parental character is found in monohybrid cross in F one, है ना, और दोनों एक्सप्रेस करते इन एफ टू। इन्होंने एनसीईआरटी की लाइन तो उठाई है लेकिन अधूरी लाइन है। ऑप्शन के हिसाब से देख लेते हैं, बी को छोड़ना है, बी यहाँ भी है, बी यहाँ भी है, बी यहाँ भी है, तो इसका तीनों ऑप्शन तो सही नहीं हो सकते, है ना। तो उस हिसाब से हम आंसर लगा देंगे इसका two, A C D E and E only, ठीक है। Inhibition of succinate dehydrogenase enzyme by malonate is a classical example of, आपके सिलेबस में इनहिबिशन बस एक ही ले गया अब तो, कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन, तो वही आंसर आपने लगा देना यहाँ पर। ये सवाल भी कई बार रिपीट हो रहा है लगातार पिछले कई साल से। Formation of interfascicular cambium from fully developed parenchymal cell is an example of, class में जब मैं प्लांट एनाटॉमी पढ़ाता हूँ बताता हूँ तीन चीज़ें हैं यहाँ पर। जब प्राइमरी मेरिस्टेम से बनता है, जैसे अपाइकल और root apical meristem, shoot apical meristem से प्राइमरी प्लांट बॉडी, तो इसे बोला जाता है डिफरेंशिएशन, यानी कि डिवाइडिंग सेल से नॉन डिवाइडिंग सेल का बनना, और फिर उन नॉन डिवाइडिंग सेल से फिर से डिवाइडिंग सेल्स का बनना, जैसे कि आप जानते हैं कि मेडुलरी रेज बनाती है इंटरफैसिकुलर कैम्बियम, है ना। नॉन डिवाइडिंग से दोबारा डिवाइडिंग बनते हैं, तो पहले हुआ था डिफरेंशिएशन, ये हो जाएगा फिर डी डिफरेंशिएशन, और फिर क्या होगा कि फिर ये जो डिवाइडिंग सेल बने यानी कि सेकेंडरी मेरिस्टेम, फिर ये सेकेंडरी प्लांट बॉडी बनाएंगे, वो कहलाता है री डिफरेंशिएशन। तो सीक्वेंस में ये पहले बोलना डिफरेंशिएशन, फिर है डी डिफ्रेंशिएशन और फिर है री डिफ्रेंशिएशन। ये बीच वाली बात है कि मतलब नॉन डिवाइडिंग सेल से फिर से डिवाइडिंग सेल बन रहा है। इंटरफेसिकुलर कैम्बियम यानी कि dividing cells from fully developed parenchyma यानी कि नॉन डिवाइडिंग सेल्स। तो आंसर जाएगा यहाँ पर डिफरेंशिएशन। दूसरा लफ्ज होता है डी डिफरेंशिएशन, तो आंसर जाएगा डी डिफरेंशिएशन। वैसे भी जब जब ये सवाल इस टाइप के पूछे गए हैं ज़्यादातर क्वेश्चन ये डी डिफरेंशिएशन पर ही पूछते हैं। तो आंसर अगर आपने नहीं भी समझ में आता तो तुक्का डी डिफरेंशिएशन पर ही लगाना चाहिए। Spindle fibre attach to kinetochores of chromosome during, तो वैसे तो अगर देखा जाए स्पिंडल फाइबर्स तो आपको दिखने लगते हैं प्रोफेज स्टेज पर ही। प्रोफेज स्टेज पर अगर दिख रहे हैं तो उनसे सेंट्रियोल्स है ना। फिर मेटाफेज स्टेज पर आप देखते हैं कि वो अपोजिट पोल पर जुड़े हुए हैं क्रोमोसोम स्पिंडल फाइबर्स, तो वहाँ पर वो उनके सेंट्रियोल के पास जो डिसशेप्ड स्ट्रक्चर होते हैं काइनेटोकोर उनसे जुड़े रहते हैं। तो उस हिसाब से आप आंसर लगा देंगे इसका मेटाफेज, है ना। वैसे देखा जाए तो एनाफेज स्टेज पर भी क्रोमोसोम जुड़े रहते हैं स्पिंडल फाइबर्स, ऑफकोर्स काइनेटोकोर से ही जुड़े होंगे, लेकिन ज़्यादा बेहतर आंसर है कि आप लगाएं यहाँ पर मेटाफेज, है ना, क्योंकि वहाँ पर लफ्ज़ क्रोमोसोम की जगह क्रोमेटिड भी बोला जाता है एनाफेज स्टेज पर। Bulliform cells are responsible for, अभी पिछले सालों में क्वेश्चन पूछा गया था कि ये जो मोनोकॉट लीव्स होती हैं डेजर्ट के अंदर, मोनोकॉट ज़ेरोफिटिक ग्रासेस के अंदर, तो उनके रोलिंग और अनरोलिंग के लिए बुलीफॉर्म सेल अपर एपिडर्मिस के अंदर मौजूद होते हैं। प्लांट एनाटॉमी में आपने पढ़ा भी होगा। तो उसी टाइप का क्वेश्चन है। इससे पिछली बार तो क्वेश्चन ये पूछा गया था कि वो सेल कब फ्लैसिड होते हैं और कब टर्जिड होते हैं। अब की बार में बस सिंपल से पूछ लिया है bulliform cells are responsible for, तो वो रोलिंग अनरोलिंग के लिए होते हैं। उस हिसाब से अगर देखा जाए option inward curling of leaves in monocots, protecting the plant from salt stress, increase photosynthesis in monocots, providing large spaces for storage of sugars. Answer ये की समझ में आता है इसमें, उस हिसाब से आप लगा देंगे inward curling of leaves in monocots, ठीक है। Tropical region show greatest level of species richness because, tropical area समझ गए, इक्वेटर वाले, है ना, बायोडाइवर्सिटी में बिल्कुल साफ साफ ही बताया गया। Tropical latitude have remained relatively undisturbed for millions of years, hence more time was available for species diversification. ये खास बात है, है ना, कि ज़्यादा वेरिएशंस नहीं आते हैं यहाँ पर। Tropical environment are more seasonal less seasonal, है ना, ये एनसीईआरटी की लाइन है, आपने पढ़ा भी होगा कि मोर सीजनल नहीं होते लेस सीजनल होते हैं, तो उस हिसाब से ये लाइन गड़बड़ हो गई। More solar energy is available in tropics, हाँ जाहिर सी बात है इक्वेटर के जस्ट सामने वाला पोर्शन है, सन के साथ सामने वाला पोर्शन है इक्वेटर वाला, तो यहाँ पर ज़्यादा सोलर एनर्जी अवेलेबल है। Constant environment promote niche specialization, ये वाली बात भी ठीक है। Tropical environments are constant and predictable, ये बात भी ठीक है। तो यहाँ पर बी स्टेटमेंट के अलावा बाकी सब स्टेटमेंट ठीक है। तो हम देख लेते हैं बस बी ना हो उसके अंदर, है ना, बी तीन जगह है तो ये नहीं है सही, तो ए सी डी एंड ई। तो ज़्यादातर सवाल आपकी बारे में ऐसे बनाए कि अगर आप एक लाइन पकड़ लेते हैं गड़बड़, वो ज़्यादातर स्टेटमेंट में दिख रही है, उस हिसाब से पेपर काफ़ी ईजी है आपकी बार।
Next, given below are two statement, दो स्टेटमेंट दे रखी हैं। Chromosome become gradually visible under light microscope during leptotene stage, ठीक बात है, है ना। मियोसिस का जो प्रोफेज फर्स्ट है वहाँ पर आपने पढ़ा होगा। The beginning of the diplotene stage recognise by dissolution of synaptonemal complex, ये बात भी ठीक है। आपने सुना कि पहले लेप्टोटीन में ग्रेजुअली विजिबल होते हैं और फिर जाइगोटीन के अंदर पेयरिंग होता है। जोड़ा बनता कैसे है कि होमोलोगस क्रोमोसोम आपस में एक दूसरे से जुड़ जाते हैं साइनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स की वजह से, है ना। साइनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स क्यों बना? ताकि वो जुड़ जाए। जुड़े किस लिए? ताकि उनके बीच में क्रॉसिंग ओवर हो। तो पैकाइटीन स्टेज में क्रॉसिंग ओवर हो जाती है। फिर क्या होता है, ये अलग होना शुरू होंगे, अलग तभी हो पाएंगे साइनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स डिसॉल्व हो। तो डिप्लोटीन स्टेज में क्या होता है कि वो साइनेप्टोनेमल कॉम्प्लेक्स डिसॉल्व होने लगता है और क्रोमोसोम सेपरेट होने लगती है, जिसकी वजह से बनता है एक एक्स शेप्ड स्ट्रक्चर, जिसे बोला जाता है कैस्मेटा, और फिर वो बिल्कुल ही अलग हो जाते हैं, जिसे बोला जाता है डायकिनेसिस स्टेज, और ये कहलाता है स्टेप टर्मिनलाइजेशन ऑफ कैस्मेटा, है ना। आपने तो मियोसिस में पढ़ा होगा। तो यहाँ फिलहाल दोनों ही बातें ठीक हैं, तो हम आंसर लगा देंगे इसमें कि statement one is true and statement both the statement are true, यानी आंसर जाएगा इसमें वन, ठीक है। A transcription unit in DNA is defined primarily by three regions. Transcription unit आपने पढ़ा होगा, उसके तीन पार्ट होते हैं, promoter region, structure gene, terminator region. आसान सा सवाल। And these are with respect to upstream and downstream and क्या क्या नाम होंगे इनके? प्रोमोटर रीजन, स्ट्रक्चरल जीन और टर्मिनेटर रीजन। एक बहुत आसान सा एकेडमिक लेवल का क्वेश्चन है। In a plant black seed colour capital B capital B भी हो सकता हो सकता है हेटेरोजाइगस हो, capital B small B is dominant over white seed colour small b small b. In order to find out the genotype of the black seed plant which of the following genotype will be cross. अगर आपको ये पता लगाना है कि वो प्लांट का जीनोटाइप क्या है, तो प्लांट के जीनोटाइप को चेक करने के लिए आपने मेंडल से सीखा था कि वो उसे रेसेसिव पेरेंट से क्रॉस कराता था, क्योंकि अगर वो होमोजाइगस डोमिनेंट हुआ तो उसमें आपको केवल डोमिनेंट कैरेक्टर नजर आएगा, अगर हेटेरोजाइगस हुआ तो fifty percent dominant fifty percent recessive. उस हिसाब से हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर उसे क्रॉस कराना चाहिए स्मॉल बी स्मॉल बी वाले प्लांट से, जिससे कि पता चल जाएगा कि वो जो ब्लैक सीड वाला है उसका जीनोटाइप क्या है, ये जीनोटाइप है या फिर ये जीनोटाइप, ठीक है। Which of the following are required for the dark reaction of photosynthesis. Dark reaction जब प्लांट अपना खाना बनाता है तो लाइट रिएक्शन के दौरान जो A T P N A D P H two बनते हैं उसकी ज़रूरत होगी, और कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत होगी, और एंजाइम रुबिस्को की ज़रूरत होगी। ऑप्शन देख लेते हैं, लाइट है, क्लोरोफिल है, C O two, A T P, N A D P H, तो आप बोलते हैं C O two, A T P, N A D P H चाहिए इसके अंदर, है ना, सी डी एंड ई, ये आंसर हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट मैच the column सवाल है, two or more alternative form of a gene, ये तो आपका रटा रटा सवाल है, इसे बोला जाता है एलील, है ना। Cross of F one progeny with homozygous, F one को अगर होमोजाइगस से क्रॉस कराते हैं, दूसरा देख लेते हैं option, cross of F one progeny with any of the parent, किसी भी पेरेंट से आप पीछे क्रॉस कराते हैं, ये कहलाता है बैक क्रॉस, है ना, ये जाएगा बैक क्रॉस में। Number of chromosome sets in a plant, ये जाएगा ploidy.
प्लॉइडी और cross of F one progeny with homozygous, अच्छा ये इधर टाइपिंग एरर हो गया, होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट था, तो होमोजाइगस रिसेसिव पेरेंट के साथ तो ऑफकोर्स ये टेस्ट क्रॉस में जाएगा, है ना, ठीक है। Choose the correct answer from the following options, तो ए का जा रहा है एलील, ए का वन। कितना आसान पेपर है, पहला ही अगर आपने देख लिया तो आप आंसर आसानी से लगा दें, ठीक है। Next, match list one with list two, nucleolus, centriole, leucoplast, Golgi apparatus. Cell chapter सवाल है। Nucleolus is the site of R R N A synthesis, जानते हैं आप, देख लेते हैं ऑप्शन है क्या, site of active ribosomal R R N A synthesis, यानी ये न्यूक्लियोलस का जाएगा इधर। इससे सॉल्व हो रहा है क्या, ए का थ्री, अच्छा दो जगह है, ए का three. Centriole site of formation glycolipid, organisation like cartwheel, हाँ ये लाइन है एनसीईआरटी, सेंट्रियोल के अंदर कार्टव्हील अपीयरेंस होती है, तो बी का टू, बी का टू, दो से ही सॉल्व हो गया ये, इसका आंसर ये जाएगा, है ना। देख लेते हैं तभी ल्यूकोप्लास्ट कलरलेस प्लास्टिड होते हैं, स्टोरेज का काम होता है इनका, फॉर स्टोरिंग न्यूट्रिएंट, यानी सी का जाएगा फोर, सी का फोर। गोल्गी एपरेटस ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन बनाते हैं ना, तो डी का जाएगा site of formation of glycolipid, ठीक है। Next, the DNA present in chloroplast is, chloroplast mitochondria DNA कैसे होते हैं, डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर डीएनए होते हैं उनके, है ना। तो आंसर क्या चला जाएगा इसके अंदर, circular and double stranded, answer चला जाएगा इसके अंदर टू, ठीक है। नेक्स्ट, रॉबर्ट मे अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट, अच्छा बायोडाइवर्सिटी अब की बार क्वेश्चन है ठीक ठाक। रॉबर्ट मे है, अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट हैं, पॉल एलरिक हैं, अब की बार पॉल एलरिक पूछ लिए गए, बहुत सालों से ये नहीं पूछे गए थे। और डेविड तिलमन, रॉबर्ट मे को तो आपने बायोडाइवर्सिटी पहले पेज पे ही पढ़ा होगा कि इन्होंने बताया था ग्लोबल स्पीशीज डाइवर्सिटी तकरीबन सात मिलियन है, है ना। रॉबर्ट मे का जाएगा वन का थ्री, कैसे ही सॉल्व हो जाएगा ये, अच्छा अभी दो जगह है। अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट में पहले भी सवाल आ चुका है ना, स्पीशीज एरिया रिलेशनशिप के बारे में बताया था, तो बी का जाएगा वन, बी का वन और ए का थर्ड, उससे ही ये सॉल्व हो जा रहा है, आंसर जाएगा इसका टू। वैसे पॉल एलरिक ने रिवेट पोपर हाइपोथेसिस दी थी, है ना, जानते हैं आप। सी का फोर, और डेविड तिलमन ने किए थे outdoor experiment, long term ecosystem experiment using outdoor plots, ये हो जाएगा फोर, तो उस हिसाब से हमारा आंसर टू हो जाएगा, ठीक है। मॉर्फोलॉजी से क्वेश्चन है, आपको चार नाम दे रखे हैं, रोज़, पी, कॉटन और मैंगो, और सामने चार लफ्ज़ दे रखे हैं, इनसे मैच कराना। आसान वाला देख लेते हैं, जैसे मैंगो कोकोनट आप जानते हैं, एग्जाम्पल है ड्रूप की, है ना, दोनों किसकी एग्जाम्पल है, ड्रूप की। कैसे हो जाएगा, डी का थ्री से एक से हो जाएगा सॉल्व, कितना आसान पेपर बनाया। सी कॉटन है और सी का one twisted, valvate, twisted, imbricate, vexillary, चार तरीके एस्टिवेशन आपने सुना था, लेडी फिंगर, कॉटन, एग्जाम्पल में इसके ट्विस्टेड की है ना, चाइना रोज़ भी है, और रोज़ पेरीगाइनस और मार्जिनल, पेरीगाइनस में प्लम रोज़ पीच है, है ना, तो रोज़ का जाएगा पेरीगाइनस में, और पी तो खैर मार्जिनल प्लासेंटेशन है ही। तो देख लेते हैं, ए का टू, ए का टू दो जगह है, और पी मार्जिनल में, बी का फोर, बी का फोर, मार्जिनल तो सबको याद ही होगा वैसे भी, ये भी एक बहुत आसान सवाल हो गया। Which of the following statement is correct regarding the process of replication in E. coli? Replication के बारे में जानते हैं, डीएनए से जब डीएनए बनता है, जब भी कभी कोई नई चीज़ जेनेटिक्स में बनती है हमेशा फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम बनती है, है ना। The DNA dependent DNA polymerase catalyses polymerization in the direction तीन से पाँच, तीन से पाँच नहीं, पाँच से तीन। The DNA dependent RNA polymerase question replication का है, तो आरएनए पॉलीमरेज के बारे में कोई मतलब ही नहीं। The DNA dependent DNA polymerase catalyse polymerization पाँच से तीन एज वेल एज तीन से पाँच, no. The DNA dependent DNA polymerase catalyse polymerization in five prime to three prime direction, तो आंसर हो जाएगा इसका फोर, ठीक है। नेक्स्ट, अभी लास्ट ईयर भी इस पे क्वेश्चन आया था कि यहाँ पर ये जो टेसल्स हैं कॉर्न क्रॉप के, इसका क्या काम होता है, to they wave in the wind to trap the pollen grain, इस तरीके से लाइन थी पिछले साल भी। अब की बार भी क्वेश्चन वही डायग्राम से बना दिया ना अब की बार। Correct description about the given wind pollinated plant inflorescence shows flower with well exposed stamens, ठीक बात है। Water pollinated flower no, cleistogamous no, compact inflorescence no, तो उस हिसाब से भी आप देखें तो आंसर आप यही लगाएंगे। The tassels of the corn cob are stigma and style that wave in the wind to trap the pollen grain, ये भी लाइन पिछले साल नीट में आई थी। Read the following statement, choose the set of correct statement in the uh, members of Phaeophyceae. अच्छा, ये ब्राउन एल्गी सवाल बनाया। Asexual reproduction occur usually by biflagellate zoospore, ये बात तो ठीक है, है ना। Sexual reproduction is by oogamous method only, ये ओनली जो इन्होंने लगा दिया यहाँ पर, है ना, ये मामला थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। Stored food in the form of carbohydrate which is either mannitol और लेमिनारिन, ये तो एक मशहूर सवाल है, है ना, ठीक है। The major pigment found are chlorophyll A, chlorophyll C, carotenoids and xanthophyll, ठीक है, ज़ैंथोफिल की टाइप है वहाँ पर fucoxanthin. Vegetative cells have a cellulosic cell wall, cellulosic wall usually covered on the outside by gelatinous coating of algin, ये बात भी ठीक है। यानी इसके अंदर बी स्टेटमेंट गलत है, बी स्टेटमेंट यहाँ भी है, यहाँ भी, यहाँ भी है, तीन जगह है बी स्टेटमेंट। कितना आसान सवाल है उस हिसाब से अगर देखा जाए कि अगर आप ये पहचानते हैं कि बी स्टेटमेंट गलत है तो आप ये सवाल कर देंगे, ज़्यादा सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। ये एक क्वेश्चन है, मुझसे इधर पीपीटी में पावर नहीं लग रही थी, मैंने इसलिए कॉपी पेस्ट कर दिया question. In ecosystem if the net primary productivity of the first trophic level is hundred x kilo calorie per metre square per year, what would be the GPP gross primary productivity of the third trophic level of the same ecosystem? Question में आपको फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल की एनपीपी दे रखी है, फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल की एनपीपी कितनी दे रखी है आपको हंड्रेड। जो फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल की एनपीपी है सेकंड ट्रॉफिक लेवल को तो वही खाने को मिलेगा, तो वही सेकंड ट्रॉफिक लेवल की जीपीपी हो जाएगी, है ना।
हंड्रेड। अब थर्ड ट्रॉफिक लेवल की पूछ रहा है वो आपसे जीपीपी। एक ट्रॉफिक लेवल से अगले ट्रॉफिक लेवल पर केवल टेन परसेंट एनर्जी ट्रांसफर होती है, टेन परसेंट लॉस, आप ये बात जानते हैं। तो हंड्रेड का कितना हो जाएगा फिर टेन, उस हिसाब से आंसर हो जाएगा इसका टेन। समझ में आ गया है ना। आपको फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल का एनपीपी दे रखा था, कितना दे रखा है हंड्रेड एक्स, है ना। अब ये फर्स्ट का जो एनपीपी है, सेकंड का यही जीपीपी हो जाएगा, क्योंकि यही तो खाएगा वो एनिमल, तो ये हो गया हंड्रेड एक्स, है ना। अब थर्ड का भी वो जीपीपी पूछ रहा है, थर्ड का भी वो जीपीपी पूछ रहा है। एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल टेन परसेंट एनर्जी आती है, उस हिसाब से आंसर हो जाएगा टेन एक्स, सही है। एक और आसान सा सवाल इन्होंने इलेवेंथ क्लास से बनाया है, ग्लूट फोर पर पहले भी आ चुका है, insulin dependent transport of glucose, enable glucose transport in the cells, है ना। ये बात आपके अभी फ़िलहाल में आया था तो याद ही होगा आपको। इंसुलिन एक हार्मोन है, ओफो तो आसान। तो ग्लूट फोर ए का फोर मेरे ख्याल से लो तो इससे हो गया, इसी से हो गया। बी का वन ट्रिप्सिन एक एंजाइम है और कोलेजन इंटरसेलुलर ग्राउंड सब्सटेंस बनाता है। Identify the step in the tricarboxylic acid cycle which does not involve oxidation of the substrate. Oxidation of the substrate से क्या मतलब है यहाँ पर? देखो आपको याद होगा जब जब N A D N A D S two में कन्वर्ट होता है, एन ए डी एक कोएंजाइम है, हम बोला जाता है रिडक्शन ऑफ द कोएंजाइम, है ना। एफ ए डी भी कोएंजाइम है, जब F A D F A D S two में कन्वर्ट होता है तब भी यही बोला जाता है रिडक्शन ऑफ द कोएंजाइम. तो जिस जिस स्टेप पर N A D S two F A D S two बन रहे हैं वहाँ पर रिडक्शन हो रहा है कोएंजाइम का। जब जब रिडक्शन होता है साथ में ऑक्सीडेशन भी होता है, तो जो सबस्ट्रेट है उसका ऑक्सीडेशन हो रहा होगा। अब आपको क्रेब्स साइकिल पढ़ाते समय टीचर इस बात का ध्यान दिलाता है कि आप ये पहचानना सीख जाएं कि किस किस स्टेप पर N A D S two F A D S two बनना है। जिस जिस स्टेप पर N A D S two F A D S two बन रहे हैं इसका मतलब उस स्टेप पर ऑक्सीडेशन हो रहा है सबस्ट्रेट का। देखिए यहाँ पर मैलिक एसिड से ऑक्सैलो एसिड, ये तो लास्ट वाला स्टेप है, है ना, वहाँ पर N A D S two बना था। सक्सिनिक एसिड से मैलिक एसिड, सक्सिनिक एसिड से फ्यूमेरिक एसिड बनता है, फिर मैलिक एसिड बनता है। इस स्टेप पर बीच में एफ ए डी एस टू बहुत मशहूर स्टेप है। सक्सिनाइल कोएंजाइम से सक्सिनिक एसिड, यहाँ पर A T P in plant, G T P in animals, है ना, सबस्ट्रेट फॉस्फोराइलेशन होता है, यही वाला आंसर हो जाएगा इसका। आइसोसाइट्रेट से alpha keto glutaric acid, isocitric acid से ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड बनता है, उस स्टेप पर एन ए डी है, दो स्टेप को मिला दिया है इसलिए वो कंसिडर किया जाएगा। तो इन तीनों स्टेप पर एन ए डी एस टू और यहाँ पर एफ ए डी एस टू देखने को मिलेगा, यहाँ नहीं है, ए टी पी जी टी पी वाला मामला है। तो G T P N C E R T में लिखा है ना कपल्ड ऑफ रिएक्शन, फिर जी टी पी ए टी पी में कन्वर्ट हो जाता है। फिलहाल N A D S two F A D S two वाला मामला नहीं, उस हिसाब से ये इसका आंसर हो जाएगा, आसान।
स्टेटमेंट दे रखी है C three plant some oxygen bind to rubisco hence CO two fixation is decrease. सही है, फोटो रेस्पिरेशन होता है सी थ्री के अंदर। In C four plant mesophyll cells show very little photo respiration while bundle sheath cells do not show photo respiration. Mesophyll cell में फोटो रेस्पिरेशन कोई मतलब ही नहीं है। फोटो रेस्पिरेशन तो आपको पढ़ाया था रुबिस्को से रिलेटेड, एंजाइम तो रुबिस्को बंडल शीथ सेल्स के अंदर, इसका मतलब बी स्टेटमेंट यहाँ रॉन्ग है, है ना। तो एक स्टेटमेंट ठीक है, वन टू गलत है, तो statement one is true and statement two is false, ये हो जाएगा इसका, ठीक है। Match the column, monoadelphous, diadelphous, polyadelphous और एपीफाइलस। देखो सबसे आसान है यहाँ पर, आप जानते हैं डायडल्फस है ना, पूरी फैबेसी आपको पढ़ाई गई इसीलिए। तो डायडल्फस में एग्जाम्पल चली जाएगी इसमें पी, कैसे सॉल्व हो जाएगा ये, बी का टू, बी का टू दो जगह। मोनोएडल्फस की एग्जाम्पल में आपने याद किया चाइना रोज है ना, मोनोएडल्फस की एग्जाम्पल में चाइना रोज। वैसे पॉलीएडल्फस की एग्जाम्पल में सिट्रस लेमन होता है, देख लेते हैं शायद इसी से सॉल्व हो जाएगा। मोनोएडल्फस में चाइना रोज, ए का फोर, ए का फोर और बी का टू, ए का फोर बी का टू, ये दो से हो जाएगा। पॉलीएडल्फस की एग्जाम्पल में हो जाएगा सिट्रस और एपीफाइलस की एग्जाम्पल में आ जाएगा फिर लिली, है ना। लिली ऐसी फैमिली में एपीफाइलस कंडीशन देखी जाती है ना, stamens are attach with the perianth, और एपीपेटालस होता तो फिर आप सोलेनेसी लगाते हैं, है ना। मैच द कॉलम का क्वेश्चन है, Frederick Griffith experiment, Francis Jacob and Jack Monod, Hargobind Khorana, Meselson Stahl. ये भी बहुत एक आसान सा उन्होंने सवाल बना दिया। ग्रिफिथ का आपने पढ़ा है ट्रांसफॉर्मेशन एक्सपेरिमेंट होगा यहाँ कहीं ऑप्शन ट्रांसफॉर्मेशन, मेरे ख्याल से शायद एक से ही सॉल्व हो जाए। अच्छा एक से ज़्यादा का। जैकब मनोड का आपने पढ़ा लैकोप्रॉन, तो बी का हो जाएगा फोर, क्या दो से हो जाएगा? हाँ, ए का थ्री बी का फोर, इसी से हो जाएगा। सी का हरगोविंद खुराना जेनेटिक कोड्स है ना, होमोपॉलीमर कोपॉलीमर वाली लाइन, मेसेल्सन स्टॉल ने किया था ये semi conservative replication of DNA है ना, आसान था ये भी बहुत। Which of the following are fuse in somatic hybridization involving two varieties of plant. Somatic hybridization आपने पढ़ा होगा, दो प्रोटोप्लास्ट का फ्यूजन कराया जाता है ना। सेल वॉल को अगर हटा दिया जाए तो जो बाकी बचा हुआ प्लांट सेल होता है प्रोटोप्लास्ट कहलाता है, याद आ रहा है आपको, है ना। पॉलीथाइलिन ग्लाइकोल और सोडियम नाइट्रेट इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ फिलहाल आंसर जाएगा protoplast. Spring sugarcane crop, अच्छा एक और plant hormone question, with which of the following plant growth regulator increase the length of the stem. तो बड़ा आसान सवाल पूछ लिया, शुगर केन की लेंथ बढ़ाने के लिए आप क्या यूज़ करेंगे, जिब्रेलिन, है ना। तो यहाँ ऑप्शन चला जाएगा जिब्रेलिन, ठीक है। तो ये हमारा बॉटनी का पेपर रहा। उम्मीद है कि जो बच्चे किसी भी वजह से गड़बड़ी किए होंगे तो उन्हें समझ में आया होगा कि किस पार्ट में उन्होंने गड़बड़ी की है। एक आध क्वेश्चन वो और एक बायोटेक वाला थोड़ा ठीक सा था, और एक वो जो टेन परसेंट लॉ का इन्होंने एक नए तरीके से एप्लीकेशन सवाल बनाया था पूरे पचास क्वेश्चन में, जिसकी इसमें सेक्शन बी में पंद्रह क्वेश्चन में चॉइस भी रहती है। दो क्वेश्चन ठीक ठाक से थे, बाकी क्वेश्चन एवरेज या बिलो एवरेज टाइप के क्वेश्चन थे। अगर आप अब भी गलती कर रहे हैं तो फिर आप सबसे पहले अगर नेक्स्ट ईयर फिर से तैयारी शुरू करने वाले हैं तो सबसे पहले आप देखिए अपने वीक एरियाज़ कि कौन से पोर्शन में आपसे गलतियां हुई हैं, क्योंकि अगर आप अपनी मिस्टेक्स नहीं समझ पाएंगे तो अगले साल भी आप बहुत ज़्यादा इंप्रूव नहीं कर पाएंगे। जल्दी ही आपको इंशाल्लाह वीडियो नेक्स्ट देखने को मिलेगी जिसके अंदर हम जूलॉजी वाला पेपर डिस्कस करेंगे। तब के लिए बेस्ट ऑफ लक।